Asia Cup 2018 में सभी की नज़रें भारत और पाकिस्तान के बीच 19 सितंबर को होने वाले मुकाबले पर टिकी हुई है। हालांकि इस बीच टीम इंडिया अपनी बल्लेबाजी में एक कमी को लेकर थोड़ी चिंता में है। दरअसल भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने सोमवार को स्वीकार किया कि टीम का मध्यक्रम अभी भी पूरी तरह व्यवस्थित नहीं है और Asia Cup के दौरान उनका लक्ष्य चौथे और छठे नंबर के बल्लेबाज की पहचान करना होगा। भारत और पाकिस्तान के बीच 19 सितंबर को मुकाबला खेला जाना है, लेकिन पिछले एक साल के दौरान भारत को मध्यक्रम के बल्लेबाजों के लचर प्रदर्शन के कारण परेशानी उठानी पड़ी है। इंग्लैंड के खिलाफ भी वनडे सीरीज के दौरान यह समस्या खुलकर सामने आई थी। रोहित ने स्पष्ट किया कि मनीष पांडे, केदार जाधव और अंबाती रायडू जैसे बल्लेबाज के बीच मध्यक्रम के स्थानों के लिए मुकाबला है। अंबाती रायडू ने यो-यो टेस्ट पास करने के बाद भारतीय टीम में वापसी की है। केदार जाधव की हैमस्ट्रिंग के ऑपरेशन के बाद टीम में वापस लौटे हैं। रोहित ने कहा, ये दोनों ही टीम के अहम अंग हैं। रायडू पहले इंग्लैंड जाने वाली टीम का हिस्सा था और इसी तरह केदार भी चोटिल होने से पहले टीम का अहम हिस्सा थे। दुर्भाग्य से वे पिछले कुछ समय से नहीं खेल पाए, लेकिन खुशी है कि उन दोनों की वापसी हुई है। मुझे उम्मीद है कि वह भारत के लिए मैच विजेता बनेंगे। इसी बीच रोहित ने यह खुलासा किया कि दुबई की तेज गर्मी में वह गेंदबाजों को रोटेट करेंगे या नहीं, लेकिन कहा कि अच्छा प्रदर्शन करने वालों को लंबा खेलने का मौका मिलेगा। उन्होंने कहा, मैंने अभी इस बारे में नहीं सोचा है। हम यह देखना चाहते हैं कि हर खिलाड़ी भिन्न परिस्थितियों में कैसे खेलता है। इसके अलावा हम अधिक से अधिक खिलाड़ियों को मौका देना चाहते हैं, लेकिन लगातार अच्छा प्रदर्शन करने वालों को अधिक मौका मिलेगा। करण खुराना, punjab kesari, दिल्ली।